लिए आपनिने जडाब के लिए से श्वागत है अपके पेस्ट की रेसिपी आपके साथ गला बशुप साहए हुआ सुबह की भागदौर में खाणा बनाने में समय मैंच करने में बहुत इसलहा होती है ऐसे में अगर अद्रक, हरी मिर्ची, लसुन का पेस्ट आप बना कर रखें तो थोड़ा समय भी बचाया जा सकता है चलिए तो मिर्ची के पेस्ट की ये रेसिपी देख लेते हैं यहांपर मैंने 2 से 5 रंघ हरी मिर्च लिएः इसे मैंने धोकर अच्छे से सुखा लिया है आप देख रहे हैं कि मिर्चिया कितनी ताची है और कहीं से कटी हुए या कोई धबय लगे हुए नहीं हैं इसी तरभी आप फ्रेश मिर्ची मार्केट से लेकर आए मैंने यहाँ पर मिर्चियों को काटने के लिए एक कैची का इस्तेमाल किया है जिससे ना मिर्चिय काटना बहुत आसान हो जाता है आप चाहे तो चाकू भी यूज़ कर सकते है सभी मिर्चियों को काट कर एक बड़े बोल में निकाल देंगी और इस तरह डंटल होती है ना उसे हम निकाल कर फेक देंगे उसका हमें इस्तेमाल नहीं करना है यदि आप गहरे रंगी तीखी मिर्चिया पसंद करते हैं तो आप हलकी रंगी इस मिर्चियों की जगर पर उन मिर्चियों को भी ले सकते हैं चल यह मैंने सभी मिर्चियों को काट कर यहां पर रख लिया है मैंने यहां पर एक मिक्सर ग्रेंडर जान लिया है और सभी मिर्चियों को उसमें डाल दिया है इसके बाद हम इसमें एक चमश नमक डालेंगे ध्यान रहे नमक हमें ज़रू डालना है क्योंकि यहाँ एक प्रिजरेटिव का काम करता है नमक डालने से मिर्ची का पेस्ट हम जादा दिन तक फ्रिज में स्टोर कर सकते है साथ ही में मैंने यहाँ पर एक नीबू लिया है जिसका रस निचोड कर मैं इन मिर्चियों के उपर डाल दूँगी नीबू का रस मिर्ची के हरे रग को बरका रखने में बहुत मदद करता है और दरशकों वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें फ्रेंड्स और फैमडी के साथ में इसे शेर करें और सब्सक्राइब करना कभी न भूले यहां हरी मिर्ची का पेस्ट रेफ्रीजेटर में 8 दिनों तक ताजा रहता है और अगर आप इसे ज़ादा बनाना चाहते हैं तो इस पेस्ट को आप डीप रिजर में ही रखे आप इस पेस्ट का इस्तेमाल लगबग हर उस वेंजन में कर सकते हैं जो रोटियों से लेकर पुलाओ और यहां तक की कई तरह के स्नैक्स और सब्जियों में भी इस्तेमाल किया जा सकता है चलिए बातों बातों में पेस्ट हमारा बनकर तयार हो गया है मैं आपको नज़्दीक से दिखा देती हूँ यह पेस्ट का रंग देखिए आप कितना सुन्दर आया है चलिए पेस्ट को दूसरे वर्थर में ट्रांसफर कर लेते हैं और अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मज तेल आप यहां पर कोई भी तेल इस्तेमाल कर सकते हैं खाने का यह तेल भी प्रिजर्वेटिव का काम करता है चलिए तैयार हो गया है हमारा यहारी मिर्ची का पेस इस तरह आप सुबर सुबर की भागदार में आपटा कुछ समय बचा सकते हैं मैंने यहां पर एक एर टाइट कंटेनर लिया है मैं सभी मिर्ची के पेस्ट को उसमें ट्रांसफर कर दूँगी और इसे फ्रिज में हम अच्छे से रख देंगे आप भी मेरी इस रेसीपी को स्टेप पर स्टेप फॉलो कीजिए और मुझे कमेंट मॉक्स में बताइए आपको यह रेसीपी कैसी लगी वीडियो को अंग तर देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद फिर मिलेंगे किसी और मुझेदा रेसीपी के साथ तब तक खाते रहिए खुश रहिए